नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर। मैं हूं Nitesh. दोस्तों एक और नई भर्ती के बारे में आपको बता रहा हूं। इस भर्ती में भी काफ़ी अच्छे खासे पद हैं। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं या आप ग्रेजुएशन हैं तो इसमें इस तरीके के पद निकले हुए हैं कि आप दोनों कैटेगरी में आवेदन कर सकते हैं। सीधी सी बात है, जो ग्रेजुएट हुए ट्वेल्थ पास तो होगा ही, तो दोनों जगह आवेदन कर सकता है। ये बड़ा बेनिफिट है। तैयारी करीब करीब आपकी सेम होने वाली है। और बात कर रहा हूँ राजस्थान स्टेट की, लेकिन ऐसा नहीं है कि राजस्थान वाले फॉर्म भर सके, अदर स्टेट वाले भी फॉर्म भर सकते हैं। तैयारी आपको करनी है। लास्ट एग्जाम था, उसका एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूंगा। काफ़ी दोस्तों से बात हुई थी, उसके हिसाब से आपको बताऊंगा कैसे क्या सिलेबस रहने वाला है। तो बात कर रहे हैं राजस्थान में नई भर्ती की, और वो भी हाई कोर्ट में। अब हाई कोर्ट में जब भर्ती होती है तो इसका प्रोसेस काफ़ी अच्छा रहता है, मामला कोर्ट में कम अटकता है, ये इसका फायदा है। और भर्ती में जल्दी से जल्दी पूरी पूरी चीज़ें हो जाती हैं और भर्ती फाइनल टच तक पहुंच जाती है और लोग ज्वाइन कर लेते हैं। तो फिलहाल कुल पदों की बात कर देता हूँ, राजस्थान हाई कोर्ट की बात कर रहा हूँ, फिर से एक बार सुने आप, और सभी स्टेट वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो कुल जो पद हैं वो है आपके 1760, यानी कि 1760 या फिर 1760 पदों की कुल है संख्या। तीन कैटेगरी में पदों को डिवाइड किया है यहाँ पे। पहला है आपका क्लर्क का पद, ठीक है ना, LDC की भर्ती है ये आपके। दूसरी है आपके जुडिशियल असिस्टेंट की भर्ती, तीसरी है आपके जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट की भर्ती। तो तीन तरीके के पद हो गए आपके। अब इन पदों के अनुसार एक बार जो पदों का वर्गीकरण है वो बता देता हूं, कैटेगरी वाइज, आरक्षण वाइज बाद में बताऊंगा कितने किस कैटेगरी के पद है, कहां कहां है। तो फिलहाल बात करें क्लर्क के पदों की, तो 1760 में सबसे ज्यादा जो पद हैं वो आपके क्लर्क या LDC के ही हैं, और इसमें योग्यता होती है आपके ट्वेल्थ पास या बारहवीं पास। अब इसमें 1127 पद हैं कुल, किस कैटेगरी के कितने हैं अभी क्लासिफिकेशन जारी हुआ नहीं है, इसलिए मैं आपको बता नहीं रहा हूं। दूसरा जो आपकी कैटेगरी है वो है जूनियर असिस्टेंट की, ठीक है ना, जुडिशियल असिस्टेंट के पद हैं। तो यहाँ पदों की संख्या थोड़ी कम है, तीन सौ सड़सठ, थ्री सिक्सटी सेवन। कोई बात नहीं, आप तैयारी करेंगे तो एक पद आपको चाहिए और उस पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तीसरा जो पद है वो है जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट का, इसमें पदों की संख्या दो सौ अड़सठ है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा पद कहाँ हुए, क्लर्क में। और JJA यानी कि जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट के लिए जो आपके पद की योग्यता है वो आपके ग्रेजुएशन होती है सामान्य रूप से। अब जुडिशियल असिस्टेंट के लिए अभी यह कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन लॉ ग्रेजुएट दिया हुआ है, इसलिए अभी यहाँ कुछ कहना इस बारे में संभव नहीं है। लेकिन LDC भर्ती के बारे में आप बता देता हूँ, अगर आप ट्वेल्थ पास हैं और पढ़ने में अच्छे हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि आपको एग्जाम देना पड़ेगा और आपको साथ साथ में तैयारी करनी पड़ेगी। इसका आपका पेपर होता है बाकायदा रिटन, और इसके बाद में आपका कंप्यूटर टेस्ट होता है। कंप्यूटर भी आपको आना चाहिए, इसका मतलब योग्यता में आपके शामिल है। और इसके अलावा आपको यहाँ जो बाद में एक टेस्ट देना पड़ेगा टाइपिंग का, दूसरा होगा आपके एफिशिएंसी का। तो एफिशिएंसी में विशेष मेहनत करनी है, टाइपिंग आप कर देंगे, लेकिन एफिशिएंसी में आपको कंप्यूटर कोर्स अगर आपने ठीक से किया है, कंप्यूटर अगर आपने सीखा है, कंप्यूटर अगर आपको यूज़ करना आता है, तो आप उस एफिशिएंसी टेस्ट को पास कर जाएंगे, वरना टाइप में पास होने के बाद भी एफिशिएंसी में आप बाहर हो सकते हैं। रिटन एग्जाम में आपके हिंदी, इंग्लिश और जीके आता है, तो जीके राजस्थान का ही आता है, ये आपको बता देता हूँ। लास्ट टाइम का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आपको, काफ़ी माइन्यूटली क्वेश्चंस पूछे गए थे, इसलिए मेरिट भी काफ़ी ठीक गई थी और काफ़ी सेलेक्ट भी हुए थे।
इसी प्रकार जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट की बता रहा हूँ, ग्रेजुएशन इसकी योग्यता है और इसमें भी आपको राजस्थान का जीके, हिंदी, इंग्लिश, ये तीन चीज़ों पर मेहनत करनी पड़ेगी। तीनों के क्वेश्चंस आते हैं भाई और काफ़ी डीपली, काफ़ी माइन्यूटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसलिए आपको मेहनत इसमें करनी है क्योंकि कोर्ट में भी काम काफ़ी सारा होता है। अब बात करेंगे एज लिमिट की, तो एज लिमिट कम से कम 18 और अधिकतम 40 साल है। अगर आप अदर स्टेट के हैं तो आपको 40 साल ही आपके लिए मैक्सिमम एज लिमिट आप मान लीजिए, क्योंकि आपको जनरल कैटेगरी में आवेदन करना पड़ेगा। अब जो लोग राजस्थान के मूल निवासी है उन्हें छूट दी गई है आरक्षण के अनुसार, कहीं तीन साल की, कहीं पाँच साल की, तो ये आपको पता लगेगा जब इसकी विज्ञप्ति जारी हो जाएगी। अब आप सोचेंगे फिर ये वीडियो क्यों बनाया? भाई इसलिए बनाया क्योंकि वैकेंसी आ चुकी है, हरी झंडी मिल चुकी है और बहुत ही जल्दी इसका आपको विज्ञापन देखने को मिलेगा। अब वो विज्ञापन आपको कब देखने को मिलेगा तो उसकी डेट मैं आपको बता देता हूँ। एक अक्टूबर से इसके फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे। एक अक्टूबर से, यानी कि मैंने आपको कहा था कि अक्टूबर महीना आपके लिए अच्छा है फॉर्म भरने की दृष्टि से, तो अक्टूबर में आपको एक तारीख से फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे और आप एक नवंबर तक फॉर्म फिल कर सकते हैं। फीस जमा कराने के लिए आपको एक दिन एक्स्ट्रा और दिया गया है, यानी कि आप दो नवंबर को फीस जमा करा सकेंगे। ये चीज़ रही। अब डिटेल सिलेबस की बात करेंगे या डिटेल विज्ञप्ति की बात करेंगे, डिटेल इसकी शर्तों की बात करेंगे, तो मैंने लास्ट जो आपकी ये भर्तियां थी उनका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां देख करके, क्योंकि योग्यताएं, पेपर का पैटर्न, पेपर का शेड्यूल, उसमें मार्किंग, उसकी नेगेटिव मार्किंग, वो सब सेम रहती है। नेगेटिव मार्किंग तो होती है, मैं आपको पहले बता देता हूँ, वो सब सेम रहती है, इसलिए उन पर आप मत जाना। आप उसका शेड्यूल देखना, एज लिमिट देखना, आरक्षण देखना, ये चीज़ आपको देखनी है। और सबसे बड़ी जरूरत है आपके सिलेबस की, तो सिलेबस सेम रहता है, ठीक है। तो वो सिलेबस भी मैंने आपको अवेलेबल करवा दिया है, लिंक में आप वहां से देखना, उसको डाउनलोड करना, उसको पढ़ना। रिगार्डिंग जो बुक्स हैं वो भी आपको मैं आने वाले टाइम में बता दूंगा। अच्छी बुक्स से आपको पढ़ना पड़ेगा ताकि आपका एग्जाम क्लियर हो जाए, क्योंकि इसमें काफ़ी लोग बैठते हैं। बारहवीं पास जब आप बैठेंगे किसी एग्जाम में तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारे लोग इसमें बैठेंगे। बारहवीं तो इसकी मिनिमम योग्यता है, अब इसमें ग्रेजुएशन भी बैठेंगे, इंजीनियरिंग वाले भी बैठेंगे, बहुत सारे लोग बैठेंगे। इसी प्रकार जो ग्रेजुएशन योग्यता है जिसकी, तो उसमें उससे अपर लेवल वाले काफ़ी बैठेंगे, तो वहाँ थोड़ी संख्या कम हो सकती है JA में, लेकिन क्लर्क में तो काफ़ी संख्या आने वाली है, पंद्रह लाख से ऊपर ही फॉर्म की संख्या रहेगी। और JA में भी बारह तेरह लाख से कम आप मत मानिए, तो कंपटीशन काफ़ी टफ रहने वाला है। केवल पोस्टें सत्रह सौ साठ, एक हज़ार सात सौ साठ। फिर सुन लो, क्लर्क की पोस्टें ग्यारह सौ सत्ताईस, JA यानी कि जुडिशल असिस्टेंट की है तीन सौ सड़सठ और जूनियर जुडिशल असिस्टेंट की है यहाँ दो सौ अड़सठ। ये पोस्ट हैं ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन अगर आप कुछ भी कर रखा है इनमें से तो आप योग्य हैं, किसी भी स्टेट से आवेदन भर सकते हैं। अट्ठारह से चालीस साल एज है, अदर स्टेट के हैं तो आपको जनरल में आवेदन करना है, और अगर आप राजस्थान के तो आपको आरक्षण का लाभ मिलेगा, खास करके मेरी बहनों को भी। फीस आपको बता देता हूँ फॉर्म की, जनरल और ओबीसी के लिए तो भाई पाँच सौ रुपये फीस रखी गई है, और अगर आप अदर कैटेगरी से हैं, किसी भी कैटेगरी से, तो फिर आपकी फीस थोड़ी कम है, वो है तीन सौ पचास रुपये। फीस आगे पीछे भी हो सकती है क्योंकि ये कम ज़्यादा होते रहते हैं। लास्ट शेड्यूल में कम थी लेकिन इस बार थोड़ी बढ़ा दी गई है। तो ये थी पूरी डिटेल जो अभी तक मेरे सामने थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देंगे आप तो वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।